हरियाना के नू में 31 जुलाई के हुई सामप्रदाइक हिंसा में वांचित पांच आरोपियों को सिंगार गाउं के निवासियू ने पुलिस को सौप दिया आरोपियों को लेकर पुलिस और प्रशासन बार-बार अपील कर रहा था अधिकारी ने सुमवार को ये जानकारी दी पुलिस के एक प्रवक्ता ने कहा सभी पांच आरोपियों से गिरफतारी के बाद पूछताच हुई है पुलिस का नुसार प्रशमंडल हिंसा मामले में अभी तक साथ प्राधमी की दर्श की गई है और 264 आरोपियों को गिरफतार किया गया है शोशल मीडिया पर अफवा फैलाने के आरोपे 11 लों पर मामले दर्श किया गया है और एक आरोपी की गिरफतारी हुई है प्रवक्ता ने कहा सिंगार से पुर्व सरपंच हनीफ अलताफ इब्राहिम चौधरी तैयब पुर्व जेर्मेन साकित और अन्न गाहँवालों ने रईवार को बिछूर पुलिस थाने पहुचकर पांचो आरोपियों जुबेर सलमान अनसार रफीक और अबू बकर को पुल कि आरोपी पुलिस के सामने आत्म समर्बन कर दें विश्व हिंदू परिशत की 31 जुलाई को ही ब्रजमंडल यात्रा पर भीड के हमला करने के बाद नू में सामप्रदाइक हिंसा हुई थी जिसमें दो होम गार्ड और एक इमाम समेच 6 लों की मौत हो गई थी सिंगार के ग्रामिनों द्वारा की गई इस पहल की पूरे जिले में चर्चा हो रही है बाकी लोग भी अब ऐसे आरोपियों को पुलिस को सौप प्रशासन की मद्द करने का मन बना चुके हैं हिंसा में शामिल उपद्रव्यों को नूँ एसपी नरेंद्र बिजार निया चिताबनी भी दे चुके हैं सरपंचो और छेतर के वरिष्ट लोगों के साथ हुई बैठक में कहा कि आपको पता है दूशी कौन है लोगों से कहा कि वो आरेस्ट करने के लिए किसी से रिक्वेस्ट नहीं करते इसलिए उन्हें खुदी सरेंडर कर देना चाहिए पोलिस सुत्रों का कहना है कि कई आरोपी फिलहाल भूमिगत हो गए हैं तो वहीं कुछ राजिस्थान वे अपने रिष्टेदारों के यहां पर चले गए हैं एसपी ने साथ कह दिया कि जो भी आरोपी है उनको अपने आप पोलिस का समक्ष पेश कर दे अन्निता पोलिस अपना काम करना जानती है उन्होंने साथ चिताबनी दी कि शोशल मीडिया पर कोई भी व्यक्ति अपवार ना पहलाए अपवार पहलाने की किसी ने भी कोशिश की तो उसके खिलाफ कड़ी कारवाई की जाएगी वीडियो डेस्क अमरुजाला डॉट कॉम अमरुजाला अब आपके टीवी पर भी अपने स्मार टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें अमरुजाला चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताजा खबरें वो भी HD क्वालिटी में और हाँ बैल आइकन दमाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर आमारुजाला निश्पक्ष निर्भी निरंदर